डियर फ्रेंट्स दिस इज निशान त्रस्तोगी एंड यू आर वाचिंग सी एनर आई डियर फ्रेंट्स आज मैं आपको इस चैनल के बारे में बताना चाह रहा हूं इस चैनल की सुरुवात एक चुल में केमेस्ट्री डाउट सॉल्विंग से सुरू हुई थी इस टुडेंट को बहुत सारे डाउट आ रहे थे और बुक्स में उनको ऑफेंटिक करेक्शन नहीं मिल पा रहा था और साती-सात मिनमम टाइम में Welsh्टडी करनी थी तो एक एक कॉंसेप्ट लेके के अफेंटिक नौलज देनी है और मिनमम टाइम में में एक्सम श्टडी करानी है इस कॉंसेप्ट के साथ इस चैनल के शुरुआत हुई थी बाद में स्टुडेंट की डिमांड आने लगी कि सर ये वीडियो वो वीडियो तो फिर डिफरेंट डोमेंड के और डिफरेंट सब्डेक्ट के कई सारे वीडियो को इसमें अपलोड किया जो कि क्लास फिप्त से स्टार्ट हैं आप इसको प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं तमाम वीडियो हिंदी मीडियम के हों चाहिए वो इंग्लिस मीडियम के हों और किसी भी लेबल के हों लगवख सारे लेबल के वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे अभी तक लगबाग 1800 प्लस यानि 1800 प्लस वीडियो जो है वो इस चैनल पर अपलोड किये जा चुके हुए हैं जो कि डिफरेंट डोमेंट के हैं आप एक बाद प्ले लिस्ट सर्च करेंगे I hope कि आपके काम के वीडियो यहां पर मिल जाएंगे आपका प्यार लगातार मुझे मिल ला है और यह आगे भी मिलते रहना चाहिए क्योंकि यह मोटिवेशन के लिए बहुत जादा जूरी है बट अभी के डेटा के साब से आज के डेटा के साब से अगर मैं देखू तो लगबग 75% वीवर्स जो है वो इस चैनल के नॉन सब्सक है तो वो मेरे लिए बहुत ज्यादा जूरी है तो प्लीज इसको करते रहिए सब्सक्राइब करते रहिए लाइक करते रहिए शेयर करते रहिए कमेंट्स करते रहिए आप भी मोटिवेटेड रहिए और मुझे भी मोटिवेटेड करते रहिए यही आसा के साथ वीडियो From first bore orbit to fifth bore orbit आपको क्या करना है energy की value calculate कर दी है यानि energy of excitation की value calculate करनी है कब जब electron जो होगा वो first bore orbit से fifth bore orbit में move कर रहा है यानि n1 की value यह है और n2 की value यह है तेले ठीक है कह रहा कि and what is the wavelength of the light emitted when the electron returns to the ground state और आपको जब यह बताना है कि जब electron यहां पहुचा हो इसके बाद ground state में आया तो इसकी wavelength क्या होगी यहां पर आपको energy की value calculate करनी है और वो भी करनी है जूल में calculation ठीक है न और इसके बाद जब electron ground state में आया तो wavelength क्या होगी यानि दोनों का magnitude जो होगा वो सेम होगा यहाँ पर energy का sign plus में और यहाँ energy का sign minus में हो जाएगा वह सही है energy यहाँ पर released होगी और यहाँ पर absorbed होगी चलिए ठीक है the ground state electron energy is minus 2.18 into 10th power minus 11 arg दिया है तो इसने एक आपको value दे दी यानि इसने कहा कि वही जो होगा वह minus 2.18 into 10th power minus 11 by n square जो होगा यह arg होगी ठीक है यह ground state के लिए n की value को इसने 1 कर दिया तो यह 1 square हो जाएगा और hydrogen के लिए z की value जो होती है यह formula पूरा जो आता है वो z square by n square आता है तो hydrogen के लिए z की value क्या होगी 1 हो जाएगी तो यहाँ पर v1 यहाँ पर v1 तो यह value minus 2.18 into 10th power minus 11 arg पर atom हो जाएगी ठीक ना यह जो है वो arg पर atom जो है यह value आएगी तो चलिए हमें काम करते हैं कि इस data से हम उठा के इसकी पहले तो delta e की value को calculate करते है energy of excitation और वो जो value आएगी उससे lambda की value को calculate करें तो यहाँ पर delta e जो होता है वो en2 minus en1 होता है en2 minus en1 होता है तो आपके पास में en2 की value क्या 5 है तो यह निकि e5 minus e1 हो जाएगा अब आप यहाँ पर value को put करिए तो e5 की value अगर आप यहाँ पर इसाफ से रखेंगे तो जाएगा minus 2.18 into 10 to power minus 11 by हो जाएगा क्या 5 square ठीक है ना और यह हो जाएगा minus और यह हो जाएगा minus 2.18 into 10 to power minus 11 by हो जाएगा क्या 1 square हो जाएगा ठीक है ना तो इसका मतलब क्या हो जाएगा इसका मतलब जब आप इसको देखेंगे तो यह 2.18 into 10 to power minus 11 क्वामाना जाएगा और यह आपका 1 by 1 square minus 1 by 5 square हो जाएगा ठीक है ना जब आप इसको solve करेंगे तो आप देखेंगे यह value plus में हो जाएगी और यह value minus में है तो यह plus minus इदर आजाएगा तो उससाब से minus 1 by 1 square minus 1 by 5 square हो जाएगा तो यह value जो आएगी वो 2.18 into 10 to power minus 11 और यह जाएगा 1 upon 1 square 1 हो जाएगा और minus 1 upon 25 हो जाएगा ठीक है तो यह जाएगा 2.18 into 10 to power minus 11 अब यहाँ पर 25 आपके आएगी 2.09 into 10 to power minus 11 और आ जाएगी तो यहाँ पर यह value जो आएगी वो 2.09 into 10 to power minus 11 और आ गई बट आप से कहरा है कि आपको जूल में चाहिए इसको आंसर जो चाहिए वो किसमें चाहिए जूल में चाहिए तो इसको जूल में चेंज कर लेते तो देखो 1 और जू होत है तो वन और जो होता है वो कितना होता है 10 to power minus 7 जूल होता है तो अब इसका मतलब यह उड़ाएगा कि यह 2.09 into 10 to power minus 11 और यह उड़ाएगा 2.09 into 10 to power minus 11 into 10 to power minus 7 जूल यानि कि यह value आएगी आपकी यानि कि यह value आपकी उड़ाएगी जाके 2.09 into 10 to power minus 18 जूल तो यहां से आपको energy की value पता चल गई और जूल में आपको पता चल गई ठीक है अब उसके बाद कह रहा है कि भी आपको कह रहा है कि what is the wavelength of the light emitted when the electron returns to the ground यानि इसी क्या आपको wavelength calculate करना है यानि energy का magnitude जो रहेगा वो 2.09 into 10 to power minus 18 जूल रहेगा ठीक है तो भाई अब जड़ा energy और lambda में relation देखें तो E equal to जो होता है वो SC by lambda होता है तो हमें lambda calculate करना यानि यह SC by E हो जाएगा तो H किया है plank constant है value कितनी 6.626 into 10 to power minus 34 Joule second है into C की value कितनी है तो यह 3 into 10 to power 8 meter है divide किसे कर देंगे divide E से कर देंगे ठीक है ना lambda की value जो है वो आपको calculate करनी यहां पर meter per second है second से second cancel out हो जाएगा और meter आपका बच्च है तो यह value कितनी आ रही है वो जड़ा देख लेते हैं तो यहां पर देखें यह 6.626 into आपका 3 हो जाएगा और by you dagger 2.09 into उपर में देखेंगे तो 10 to power minus 34 है into 10 to power 8 है और नीचे 10 to power minus 18 है तो यहां पर आप अगर देखेंगे तो यह value जब आप से solve करके लाएंगे तो यह answer जो आएगा आपका 951 into 10 to power minus 10 मीटर यानि कि इसको लिख सकते 951 एंग्स्ट्रॉम काहे लिए क्योंकि वन एंग्स्ट्रॉम जो होता है यह 10 to power minus 10 मीटर होता है तो इस तरह से आपको सम्झा रहा है कि answer जो आएगा वह आपका 951 एंग्स्ट्रॉम आ जाएगा